Hi guys and welcome back to my channel. So guys, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ पांच ऐसे गेम्स जो कि आप अपने I three processor और फोर जी बी रैम वाले पीसी और लैपटॉप में खेल के बहुत ही ज़्यादा एंजॉय कर सकते हो। एंड ये वीडियो आप बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल और मज़ेदार होने वाला है, इसलिए वीडियो को स्टार्ट करने से पहले लाइक बटन को दबा दो। चैनल पर नए होगे तो चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब करना और भी ऐसे ही गेमिंग से रिलेटेड, लो एंड पीसी से रिलेटेड मज़ेदार वीडियोस फ्यूचर में देखने के लिए। एंड चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला गेम हमारी लिस्ट में निकल के आता है, उसका नाम है Battlefield three. So guys, Battlefield series बहुत ही ज़्यादा फेमस है उनके first person shooter and army based games के लिए। एंड बैटलफील्ड थ्री भी आपको वही ऑफर करता है। इस गेम में आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे स्टोरी मिशंस, बहुत ही ज़्यादा अच्छे ग्राफिक्स एंड मज़ेदार गेम प्ले देखने को मिलेगा। एंड साथ ही में आपको बहुत ही डिफरेंट टाइप के लोकेशंस देखने को मिलेंगे जहाँ पे आपके अलग अलग मिशन सेट होंगे। तो गेम आपको रेपिटेटिव फील नहीं होगा और बहुत ही ज़्यादा मजा आएगा आपको गेम को खेलने में। एंड अगर आपको सी ओ डी की गेम्स पसंद है तो ये गेम आपको डेफिनेटली पसंद आने वाला है, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा सिमिलैरिटी है दोनों ही गेम्स में। एंड इस गेम को आप अपने लो एंड पीसी में बहुत ही आराम से इंजॉय कर सकते हो, क्योंकि इस गेम का जो रिक्वायरमेंट है वो बहुत ही ज़्यादा कम है एंड उससे बहुत ज़्यादा अच्छा गेम प्ले आपको ऑफर करता है ये गेम। हमारे लिस्ट में जो अगला गेम है उसका नाम है डाइंग लाइट, जो कि एक सर्वाइवल हॉरर वीडियो गेम है। और ये गेम मेनली फोकस करता है ज़ॉम्बी अपोकलिप्स पे, क्योंकि इस गेम के अंदर ज़ॉम्बीज को ही दिखाया गया है। तो ये गेम बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है, आपके लो एंड पीसी के लिए एक टॉप नॉच गेम हो सकता है, क्योंकि इस गेम का जो गेम प्ले है बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है। इस गेम में आपको ग्रैपलिंग हुक्स, पार्कोर वगैरह बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार देखने को मिलेंगे। एंड प्लस ये फर्स्ट पर्सन में होता है तो इसलिए और भी ज़्यादा रियलिस्टिक लगता है, क्योंकि इसके ग्राफिक्स बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। और आपको अगर ग्राफिक्स के लिए ये गेम खेलना है तो आप डेफिनेटली ट्राई कर सकते हो। एंड साथ में जो स्टोरी लाइन चलती है वो भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है और उसके जो मिशंस होते हैं वो खेलने में बहुत मज़ा आते हैं। तो अगर आपको एक अच्छा ज़ॉम्बी बेस्ड गेम खेलना है जो कि एक ओपन वर्ल्ड इन्वायरमेंट में सेट हो तो ये गेम आप ट्राई कर सकते हो। एंड ओपन वर्ल्ड का मतलब ये नहीं है मेरा कि जी टी ए टाइप का फुल ओपन वर्ल्ड मैप आपको देखने को मिलेगा। जो यहाँ पे आपको लोकेशंस देखने को मिलेंगी वो थोड़े ओपन वर्ल्ड टाइप होती है, आप कहीं पे भी जा सकते हो, थोड़ा एक्सप्लोर वगैरह कर सकते हो, इसलिए मैंने ओपन वर्ल्ड कहा। एंड ये गेम आपको डेफिनेटली ट्राई करना चाहिए। नेक्स्ट गेम की बात करें तो गेम का नाम है Tom Clancy Ghost Recon Future Soldier. So guys, मैं पक्का पता है कि आप में से बहुत सारे लोगों को यहाँ पे इस गेम सीरीज के बारे में कुछ भी नहीं पता होगा, तो मैं आपको बता दूं कि ये गेम सीरीज यूबीसॉफ्ट ने बनाया है और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी गेम सीरीज है। इसके जो लेटेस्ट गेम है वो तो ग्राफिक्स में एकदम टॉप नॉच लेवल पे आते हैं। और ये जो गेम है जिसका मैं बात कर रहा हूँ, इस गेम में आपको एक अच्छा ग्राफिक्स के साथ बहुत ही ज़्यादा अच्छा स्टोरी देखने को मिलेगा, जिसमें आपके मिशंस भी बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होंगे। एंड साथ ही में आपको एक अच्छा ओपन वर्ल्ड मैप देखने को मिलेगा जहाँ पे आप जाके एक्सप्लोर कर सकते हो, घूम सकते हो और बहुत सारे मिशंस कर सकते हो। एंड साथ में आपको इसमें सी ओ डी की बहुत ही ज़्यादा फील आने वाली है, क्योंकि जो इसके स्टोरी मिशंस होते हैं कुछ उसी टाइप के होते हैं। एंड ये गेम थर्ड पर्सन में है तो आपको ऐसा रहेगा कि आप सी ओ डी के गेम्स थर्ड पर्सन में खेल रहे हो। एंड यहाँ पे आपको व्हीकल्स वगैरह भी देखने को मिल जाएंगे। एंड जितने भी लोकेशंस होते हैं इस गेम के अंदर मिशंस के वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं। तो इस गेम को जरूर ट्राई देना, आपके पीसी में एक अच्छा गेम आपको खेलने को मिलने वाला है।
सो गाइज अगले गेम का नाम बताने से पहले मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि आपके पास एक ऐसा गेम है जो कि बिल्कुल जी टी ए फाइव जैसा है एंड वो आपके पीसी में भी बहुत ही आराम से चल जा रहा है और उसमें आपको जी टी ए जैसा ही पूरा ओपन वर्ल्ड मैप देखने को मिल रहा है और साथ में एक बहुत ही अच्छी एबिलिटी मिल रही है जिसको बोलते हैं हैकिंग। सो आप किसी का भी phone, camera, street light, everything कुछ भी हैक कर सकते हो। सो गाइज यही होने वाला है हमारा नेक्स्ट गेम। गेम का नाम है वॉच डॉग्स और ये गेम में आपको पूरा ओपन वर्ल्ड एक मैप देखने को मिलेगा जो कि पूरी तरह से जी टी ए टाइप का होता है, जिसमें आपको व्हीकल्स, मिशंस, हर एक चीज देखने को मिलेंगे। आप कहीं पे भी जा सकते हो, कुछ भी कर सकते हो और साथ में बहुत ही अच्छी एबिलिटी कह लो या फीचर कह लो मिलती है हैकिंग की, जो कि आप अपने फोन के थ्रू किसी का भी फोन, किसी का भी लैपटॉप, स्ट्रीट लाइट्स, कैमरा, हर एक चीज हैक कर सकते हो। तो ये गेम बहुत ही ज्यादा मजेदार है और गेम का स्टोरी लाइन भी बहुत ही तगड़ा है। तो ये गेम आपको डेफिनेटली ट्राई करना चाहिए अगर आप एक अच्छा ओपन वर्ल्ड गेम अपने पीसी में खेलना चाहते हो तो ये गेम आपके लिए ही बना है। एंड जो फाइनल गेम हमारे लिस्ट में है उसका नाम है Far Cry four. So guys Far Cry मेरा one of the favourite series है एंड इस गेम सीरीज को मैं बहुत ही ज़्यादा पसंद करता हूँ और मुझे बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं इस गेम सीरीज के गेम्स को खेलना। सो फार क्राई फोर भी मैंने बहुत ही खेल रखा है और इस गेम का जो ग्राफिक्स है वो इतना ज़्यादा अच्छा है। मतलब ये गेम सेट है हिमालयाज में एंड नेपाल और इंडिया के बॉर्डर पे सेट है। तो इसके अंदर जो आपको जो एन पी सीज देखने को मिलते हैं वो कभी कभी hindi में भी बात करते हैं एंड hindi में गालियाँ भी देते हैं, तो वो बहुत ही ज़्यादा मुझे अच्छा लगता है एंड बड़ा मजा आता है वो सुन के। और इस गेम का जो स्टोरी है वो बहुत ही ज्यादा अच्छा है। गेम प्ले तो आपको पता ही है फार क्राई के गेम प्ले कितने मजेदार होते हैं एंड साथ में इसमें जो विलेन है पेगन मिन वो तो एकदम टॉप नॉच है, तो आपको मजा आएगा उसके मिशंस करके। एंड इस गेम के डेवलपर्स ने जिस तरह हिमालय को इस गेम में दिखाया है वो बहुत ही ज्यादा अच्छा है एंड जो रीजनल चीजें हैं इस गेम में वो बहुत ही अच्छे तरीके से डिटेल्ड की गई हैं, तो आपको बहुत मजा आएगा इस गेम को खेलने में एंड आपको ये गेम डेफिनेटली ट्राई करना चाहिए। मेरे तरफ से एकदम रिकमेंडेड गेम है, आप अपने फोर जी बी रैम वाले पीसी और लैपटॉप में खेल के एकदम खुश हो जाओगे। सो गाइज ये पांच गेम्स है जो कि आप अपने i three processor और फोर जी बी रैम वाले पीसी में खेल के एंजॉय कर सकते हो। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी एंड अच्छे गेम्स आपको अपने पीसी में खेलने के लिए मिले होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो जरूर से वीडियो को लाइक करना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना और भी ऐसे गेमिंग से related, low end P C से रिलेटेड मजेदार वीडियोस फ्यूचर में देखने के लिए बेल आइकन को ऑल पे सेट कर देना ताकि हम जैसे वीडियोस अपलोड करें आपको तुरंत नोटिफिकेशन आ जाए। एंड मैं भी चलता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।